छत्तीसगढ़ में मानसून मेहरबान, स्ट्रॉन्ग सिस्टम एक्टिव, फिर होगी भारी बारिश। मौसम विभाग के मुताबिक 26 जुलाई तक प्रदेश में 506.4 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। जब इस दिन तक मानसून की औसत बारिश 507 मिलीमीटर है, यानी कि कोटे का 100 फीसदी। मौसम विभाग के मुताबिक 30 जुलाई तक प्रदेश में मानसून की गतिविधियां जारी रहने की संभावना है। इससे राज्य भर में हल्की से मध्यम बारिश की स्थिति बनी रहेगी। वहीं अगले एक दो दिन कहीं कहीं पर भारी बारिश भी हो सकती है। प्रदेश में मानसून आठ जून को आया था, लेकिन यह ठिठक गया था। चौबीस जून के बाद ही पूरे प्रदेश में सक्रिय हुआ। इसके बाद भी मजबूत सिस्टम नहीं बना। जुलाई का पहला पखवाड़ा लगभग सूखा रहा। पंद्रह जुलाई के बाद प्रदेश में कहीं कहीं पर बारिश शुरू हुई। अठारह जुलाई से मानसून सक्रिय होने लगा और बस्तर में भारी बारिश शुरू हो गई। उन्नीस जुलाई तक प्रदेश में बारिश औसत से छब्बीस परसेंट कम थी। इसके बाद बस्तर संभाग में जमकर बारिश हुई। एक ही दिन में प्रदेश में चालीस दशमलव चार मिलीमीटर पानी गिर गया। इससे राज्य भर में बारिश की कमी उन्नीस परसेंट तक रह गई। चार पाँच दिनों से मध्य और उत्तरी छत्तीसगढ़ में अच्छी बारिश हो रही है। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अगले एक दो दिनों में कांकेर, बीजापुर, दुर्ग संभाग के दुर्ग, खैरागढ़, राजनांदगांव, मोहला मानपुर, कबीरधाम, बेमेतरा में भारी बारिश हो सकती है। इसके अलावा रायपुर संभाग के बलौदाबाजार, बिलासपुर संभाग के कोरबा, मुंगेली, बिलासपुर तथा सरगुजा संभाग के कोरिया और मनेन्द्रगढ़, चिरमिरी, भरतपुर जिले में भारी बारिश होगी। तीस जुलाई तक प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश होती रहेगी। राज्य के तैंतीस में से दस जिलों में औसत से कम बारिश हुई है। ऐसे जिलों में रायगढ़, सक्ती, सूरजपुर और सरगुजा शामिल हैं। सरगुजा में अब तक साठ परसेंट तक बारिश हुई है। पाँच जिलों में औसत से ज्यादा जबकि अठारह में औसत बारिश हुई है। छत्तीसगढ़ के अलग अलग जिलों में कल सुबह से जोरदार बारिश का दौर जारी है। इसके चलते रायपुर जिले में सहित कई जगहों पर जल भराव हो गया। वहीं बेमेतरा कलेक्टर ने तीन स्कूल बंद रखने के आदेश जारी कर दिए हैं। वहीं गरियाबंद जिले के चलनापदर में बना नया चेक डैम पंद्रह दिन में टूट गया। कोरबा की पितनी नदी में आई बाढ़ में एक गाय बह गई। जुलाई के बारिश का कोटा पूरा हो चुका है। प्रदेश में कल सुबह तक पाँच सौ छह दशमलव चार मिलीमीटर पानी बरस चुका है। प्रदेश में अब तक पाँच सौ सात दशमलव दो मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। बीजापुर में सबसे अधिक चौरानवे परसेंट बारिश हुई है। यहाँ अब तक ग्यारह सौ सैंतीस दशमलव तीन मिलीमीटर पानी बरस चुका है, जबकि पाँच सौ चौंतीस दशमलव नौ मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। छत्तीसगढ़ में चार दिनों से हो रही लगातार बारिश से कोटा लगभग पूरा हो गया है। अब केवल दो फीसदी की कमी रह गई है। एक जून से अब तक चार सौ सतासी दशमलव एक मिलीमीटर बारिश हो चुकी है, जो औसत के कोटे से सिर्फ दो परसेंट कम है। लगातार बारिश के कारण डैम भी भर गए हैं, नदी नाले उफान पर हैं। बड़े छोटे मिलाकर कुल छियालीस जलाशय हैं, जो लगभग पचास फीसदी तक भर गए हैं।